हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा वीडियो है ये Swing सीरीज़ का थर्ड वीडियो है, जिसमें कि हम बात करने वाले हैं main aspects of every user interface, यानी कि कोई भी यूज़र इंटरफेस है उसके मेन एस्पेक्ट्स क्या-क्या होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट एस्पेक्ट और जो कंपोनेंट होता है किसी भी यूज़र इंटरफेस का वो होता है उसके UI elements. So these are core visual elements the user eventually sees and interacts with, यानी कि आपके कोर विजुअल एलिमेंट्स होते हैं जिनके साथ यूज़र इंटरेक्ट करता है और उनको देखता है। सेकेंड पॉइंट है layouts. So they define how UI elements should be organized on the screen and provide a final look and feel to the GUI. यानी कि आपके जो लेआउट्स होते हैं ये डिफाइन करते हैं कि आपके जो ui elements हैं, जो हमने फर्स्ट पॉइंट में पढ़े हैं, जो आपके ui elements हैं, तो आपके ui elements क्या-क्या होते हैं। आपका बटन हो गया, आपका टेक्स्ट फील्ड हो गया, टेक्स्ट एरि-, टेक्स्ट एरिया हो गया, जे लेवल हो गया, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं आपके ui elements में आती हैं। तो जो आपके ui elements हैं वो किस तरीके से अरेंज होंगे आपके, अ, ले-, लेआउट में, यानी कि किस टाइप से उनका अरेंजमेंट होगा, वो डिसाइड होता है किसके थ्रू, लेआउट्स के थ्रू। थर्ड पॉइंट है behaviour. So these are the events which occur when the user interacts with the UI elements. तो जो आपका बिहेवियर होता है बेसिकली इसे हम बोल सकते हैं, इसे हम Event बोलते हैं। तो जो Event होते हैं ये कब अकर होते हैं, जब आपका जो यूज़र है वो आ, आ, आपके यूआई के साथ, यूज़र इंटरफेस, इंटरफेस के साथ इंटरेक्ट करता है, तो ये इवेंट्स अकर होते हैं। तो कौन से कौन से इवेंट्स, इवेंट्स अकर होते हैं वो भी हम डिटेल में देखने वाले हैं। तो अभी आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। तो ui elements आपके क्या-क्या हो सकते हैं। जो हमारा फर्स्ट पॉइंट था, यानी कि जो फर्स्ट कंपोनेंट था किसी भी यूज़र इंटरफेस का, वो ui element था। तो क्या-क्या हो सकते हैं ui element? देखिए, J label, J list, J radio button, J button, J text field, J combo box, J check box, J password field, J text area, इसी टाइप से आपकी क्या है सारे के सारे आपके ui elements हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ये जो ui elements हैं यहाँ पर सारे ये classes हैं आपकी एक्चुअल में। तो ये सारी की सारी classes किससे स्टार्ट हो रही हैं, जे से। तो Swing की जितनी भी classes हैं वो किससे स्टार्ट होती हैं, जे से। तो अभी बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक था, that was layout manager, यानी कि जो हमारा सेकंड यूआई कंपोनेंट था वो क्या था, लेआउट्स। तो LayoutManagers की बात करेंगे। तो LayoutManagers क्या है, layout managers are used to arrange components in a particular manner, यानी कि जो हमारे LayoutManagers हैं वो क्या करते हैं, हमारे ui elements को पर्टिकुलर मैनर में अरेंज करने में हमें हेल्प करते हैं। सो लेआउट मैनेजर एक इंटरफेस है that is implemented by all the classes of layout managers, यानी कि जो लेआउट मैनेजर एक इंटरफेस है और इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करने वाली कुछ classes हैं, यानी वो क्या करेंगी, इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करेंगी।
अभी हम देखेंगे कौन सी कौन सी classes हैं जो इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करती हैं। So there are following classes that represents the layout managers. Basically यहाँ पे अभी हम classes देखने वाले हैं जो कि लेआउट मैनेजर को रिप्रेजेंट करती हैं और लेआउट मैनेजर इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करती हैं। सो बॉर्डर लेआउट है आपका, ये क्लास है जो कि इम्प्लीमेंट करता है लेआउट मैनेजर इंटरफेस को। इसी टाइप से फ्लो लेआउट है, ग्रिड लेआउट है, कार्ड लेआउट है, ग्रिड बैग लेआउट है, बॉक्स लेआउट है, group layout, scroll pane layout. इसी टाइप से हमारे पास बहुत सारे लेआउट्स हैं। हर एक लेआउट का एक अपना बिहेवियर है और डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है, जिस तरीके से वो क्या करेगा, ui elements को अरेंज करके रखेगा। तो वो हम सारे लेआउट्स को वन बाय वन डिटेल में देखेंगे, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कौन सा लेआउट किस तरीके से काम करता है। नेक्स्ट है इवेंट्स। इवेंट्स क्या होते हैं? Changing the state of an object is known as an event. जब भी किसी ऑब्जेक्ट की स्टेट में चेंज आता है तो हम क्या बोलते हैं, कोई इवेंट हुआ है। For example click on button, dragging mouse etcetera. यानी कि जब भी आप किसी बटन पर क्लिक करोगे, माउस ड्रैग करोगे तो हम बोलेंगे, जब भी आप कोई की प्रेस करोगे तो हम बोलेंगे कि भाई कोई इवेंट अकर हुआ है। नेक्स्ट क्या है point, the Java dot A W T dot event package provides many event classes and listener interfaces for event handling. यानी कि आपका ये जो पैकेज है Java dot A W T dot event, ये हमें बहुत सारे इवेंट classes प्रोवाइड कराएगा और Listener Interfaces प्रोवाइड कराएगा। ठीक है, तो कैसे सारे ये इवेंट हैंडलिंग कैसे वर्क करता है उस पर मैं सेपरेट वीडियो पूरा बना के एक्सप्लेन करूँगा। ठीक है, अभी आपको जस्ट ये ओवरव्यू है चीज़ों का। तो अभी देखते हैं कौन से कौन से इवेंट्स हैं, कौन सी कौन सी classes हैं। सो इवेंट classes हैं हमारे पास, ये गिवन है action event, mouse event. Action event के कॉरस्पॉन्डिंग कौन सा Listener Interfaces है, इंटरफेस है एक्शन Listener. माउस इवेंट के कॉरस्पॉन्डिंग है mouse listener and mouse motion listener. Likewise mouse wheel event ये आपकी क्लास है, key event, item event, text event, ये सारे आपकी इवेंट classes हैं और उसके कॉरस्पॉन्डिंग ये आपके क्या हैं, Listener Interfaces हैं, जो कि हम इवेंट हैंडलिंग में देखेंगे कि कैसे इन्हें यूज़ करेंगे। तो ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की है किसकी, ui elements के मेन कंपोनेंट्स की। तो हमने तीन कंपोनेंट्स देखे। फर्स्ट आपका क्या था, ui element, सेकंड आपका LayoutManagers, थर्ड आपका क्या था, बिहेवियर और इवेंट्स। तो इस वीडियो में हमने ये तीन चीज़ें देखी, मेन कंपोनेंट और aspects of user interface. First UI element, second layouts and third is behaviour और we can say events. I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में जाके अपने कमेंट्स कर सकते हैं डाउट्स क्लियर करने के लिए। और इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।